नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आप लोग केवल और केवल कक्षा दसवीं पास हैं और साल 2024 में इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग को ज्वाइन करके अपने गांव या ज़िले के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर आने वाली बड़ी भर्तियों के बारे में, जिसको लेकर दो बड़ी नई अपडेट्स आ चुकी हैं। एक तो वैकेंसी कंफर्म हो चुकी है और दूसरी इंपॉर्टेंट डेट्स यानी कि Apply online की डेट भी अनाउंस कर दी गई है। कल की वीडियो अगर आप लोगों ने देखी होगी एस एस महादेवा जी की, जो कि जीडीएस के महासचिव हैं, उन्होंने टारगेट किया है दो नई भर्तियों को। एक तो आपकी जीडीएस के पदों पर आने वाली चालीस हज़ार पदों पर भर्तियां और दूसरी MTS Postman और मेल गार्ड के पदों पर आने वाली अंठानवे हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्तियां हैं। इन भर्तियों के बारे में क्या अपडेट है इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे। कौन कौन आवेदन कर पाएगा, कब से लेकर कब तक आवेदन चलेंगे, एग्जामिनेशन होना है कि नहीं, कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस को साल 2024 के अंदर ज्वाइन करना ही चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिरी तक देखें और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए अभी के अभी Nokari Khabar यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो दोस्तों, बात सिंपल सी है कि जो MTS Postman और मेल गार्ड के पदों पर आने वाली भर्तियां हैं उनके अंदर दो पार्ट्स होंगे। पहला पार्ट उनके लिए जो कि ऑलरेडी जीडीएस के पदों पर काम कर रहे हैं और दूसरा पार्ट उनके लिए जो कि फ्रेशर कैंडिडेट है, यानी कि अभी तक उनके पास जीडीएस डिपार्टमेंट या इंडिया पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट की कोई भी वैकेंसी नहीं है। अगर आप जीडीएस के एम्प्लॉय होंगे तो अगर MTS की पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे तो उसके लिए कोई भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका चेकआउट नहीं किया जाएगा। लेकिन वहीं Postman और मेल गार्ड की पोस्ट के लिए जिसका क्वालिफिकेशन बारहवीं पास रखा गया है, अगर उसके लिए आवेदन करते हैं और जीडीएस के एम्प्लॉय हैं तो अगर आप दसवीं पास हैं तो भी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं है। उनके लिए MTS में आवेदन करने के लिए कक्षा दसवीं पास होना कंपलसरी है और Postman और मेल गार्ड के पदों पर आवेदन करने के लिए बारहवीं पास होना भी जरूरी है। साथ में लोकल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए और कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मांगा गया है। साफ साफ ड्राफ्ट नोटिफिकेशन में मेंशन है। आइए आपको थोड़ा ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से जानकारी को समझाते हैं। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो आप लोग क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। यहां पे आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और देख सकते हैं इंडिया पोस्ट ऑफिस भर्ती है 2024 के लिए नोटिफिकेशन आउट है अंठानवे हज़ार तिरासी MTS Postman और मेल गार्ड की पोस्ट के लिए। यहाँ से भी आप लोग इन जानकारी को समझ सकते हैं। यहाँ से मैं नीचे आता हूँ, थोड़ा सा और डिटेल में आपको जानकारी देते हैं। इंडिया पोस्टल सर्कल जो कि डिपार्टमेंट है, इंडिया Post Office Recruitment है, W W dot Nokari Khabar.
डॉट कॉम की वेबसाइट पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो जो डेट्स निकल के आई हैं वो gds की वैकेंसी जो कि 15 जनवरी के आसपास आने वाली है, उसके जस्ट 10 दिन के बाद आपको इन पदों पे भी भर्तियां देखने को मिलेंगी। यानी कि यहाँ पे 25 जनवरी तक आपके नोटिफिकेशन आएंगे और आवेदन आपके 14 फरवरी तक चलेंगे, यानी पूरे 20 दिन का आपको समय मिलेगा आवेदन करने का। एक ही बार आपको समय मिलेगा। साल 2024 के अंदर 5700 नए पोस्ट ऑफिस बनने वाले हैं और उनके लिए एम्प्लॉय की ज़रूरत होगी। एक साल के अंदर यानी कि 2024 में टोटल 3 बार इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से भर्तियां आएंगी। पहली जो भर्ती आएगी वो आपकी जनवरी महीने में 15 जनवरी के आसपास आएगी, साइकिल 6 के नाम से। दूसरी जो वैकेंसी आएगी इसके जस्ट बाद Postman MTS और मेल गार्ड के पदों पर, और तीसरी एक बड़ी भर्ती आएगी जुलाई में शेड्यूल सेकंड के नाम से। इस बात का आपको ध्यान में रखना है। इन डेट्स के लिए आपको रेडी रहना है, अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स को रेडी रखिए क्योंकि बार बार आपको मौका नहीं मिलेगा। अप्लीकेशन फीस वही सामान्य सा रहेगा, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का हंड्रेड रुपीज़ और एस सी एस टी और पीएच का बिल्कुल फ्री, यानी निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। एज के बारे में बात करें तो एक एक दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी, जो कि कम से कम 18 और अधिक से अधिक 40 साल की होनी चाहिए। ये जो एज है ये gds के लिए लागू होती है, लेकिन अगर आप MTS के लिए आवेदन करेंगे तो 18 से 30 साल और Postman और मेल गार्ड के लिए आवेदन करेंगे तो 18 से 35 या 40 साल तक अलाउ करी जाएगी छूट के साथ में। इसके बाद में हम बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। अंठानवे हज़ार तिरासी टोटल ड्राफ्ट नोटिफिकेशन की पोस्टें, जिनको अब बढ़ा के लगभग 1 लाख पार कर दिया गया। इसके बाद यहाँ पे पोस्ट की बात करते हैं तो Postman के लिए ऑलमोस्ट यहाँ पे 60,000 यानी कि 60,000 पद जो है तो खाली है इंडिया पोस्ट ऑफिस के अंदर। मेल गार्ड के अभी ये चौदह पैंतालीस दो हज़ार हो गए हैं और MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ के सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पद जो है तो खाली हैं, इन पे भर्तियाँ आने वाली हैं। टेंथ ट्वेल्थ पास आवेदन करेंगे। रूल मैंने बता दिया कि अगर आप gds के एम्प्लॉय हैं तो आपको थोड़ा छूट मिलेगी, अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो MTS के लिए 10वीं पास और बाकी जो दो पोस्टें हैं Postman और मेल गार्ड उनके लिए 12वीं पास यहाँ पे चाहिए होगा। ऑल इंडिया लेवल की जॉब्स आती है इंडिया पोस्ट ऑफिस की और मेल एंड फीमेल महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर पाते हैं। नए साल में आप अपने क्वालिफिकेशन के बेसिस पे यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं और इन भर्तियों के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं सैलरी के बारे में। देखिए gds की तरह सैलरी नहीं है कि आपको मतलब कि 4 से 5 घंटे काम करने हैं तो कम सैलरी मिले। यहाँ पे आपकी पूरी जॉब रहेगी, 8 घंटे की जॉब रहेगी, फुल्ली हेडक्वार्टर के अंदर जॉब रहेगी और ये सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब पूर्ण रूप से सरकारी नौकरी आपकी रहेगी। इसीलिए इसका वेतन भी अच्छा रहेगा, 25,500 से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक आपको वेतन देखने को मिल जाएगा। Then हम बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन के बारे में, तो सिलेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं, एग्जामिनेशन होगा फिर उसके बाद आपकी मेरिट बनेगी। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप Postman और MTS के लिए मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन पाना चाहते हैं केवल आवेदन करके, तो ये भर्ती आपके लिए नहीं है। आपको यहाँ पे एक एग्जाम क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद आपकी मेरिट बनेगी और उस मेरिट में नाम आने के बाद ही आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। How to apply, कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, इसके बारे में यहाँ पे जानकारी है, इसको देखें।
और कुछ यहाँ पे लिंक्स आप तो दिए गए हैं जिसके अंदर व्हाट्सअप चैनल का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक यहाँ पे है, आप इसको जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको दोनों नोटिफिकेशन मैंने प्रोवाइड करा दिए हैं, एक तो आपका MTS का नोटिफिकेशन और एक Postman और मेल गार्ड का नोटिफिकेशन। एक बार कहेंगे तो हम इसको डाउनलोड भी कर देंगे क्योंकि इसको डाउनलोड करना काफ़ी आसान है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही आपके सामने एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन ओपन होता है। ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन काफ़ी समय पहले आ गया था Postman और मेल गार्ड के लिए। अभी जो अपडेट आई उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको 20 जनवरी के आसपास इन पदों पर एक नया कंप्लीट नोटिफिकेशन भी देखने को मिलने वाला है। अभी यहाँ पे देखिए Postman की पोस्टें साठ हज़ार के लगभग पद, ग्रुप सी की यहाँ पे जो है तो पोस्टें और इक्कीस हज़ार सात सौ से लगभग सत्तर हज़ार रुपये का वेतन। बारहवीं पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे सिंपल में, और जो ग्रामीण डाक सेवक gds के पदों पर काम कर रहे हैं वो दसवीं पास आवेदन करेंगे। अठारह से सत्ताईस साल की एज, यही एज छूट के साथ में अठारह से सैंतीस साल तक पहुंचेगी। और इसके अलावा यहाँ से नीचे आएंगे तो आपको अभी एक और पोस्ट मिलेगी जो कि होने वाली है मेल गार्ड की। मेल गार्ड के पदों पर भर्तियां आएंगी, हालांकि दो हज़ार से ज़्यादा पोस्टें नहीं देखने को मिलेंगी पर वो भी काफ़ी अच्छी हैं। यहाँ देख सकते हैं मेल गार्ड की पोस्टें हैं और लगभग यहाँ पे अभी तक जो चौदह सौ पैंतालीस पोस्टें थी वो दो हज़ार पहुँच चुकी हैं। सैलरी सेम रहेगी, एज और क्वालिफिकेशन भी Postman की तरह ही होने वाला है। साथ में आपको लोकल लैंग्वेज का भी नॉलेज होना चाहिए, इस बात को आपका ध्यान में रखना है। आइए देखते हैं MTS नोटिफिकेशन को। इसके लिए आपको यहाँ पर MTS के सामने जो क्लिक here की बटन है इस पर एक बार क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो MTS का कंप्लीट ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा। पोस्ट के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी MTS की पोस्ट की बात करी गई है। इसके बारे में जानकारी को देखने के लिए आपको जस्ट एक बार नीचे आना होगा। MTS के अंदर ऑलमोस्ट चालीस हज़ार से भी ज़्यादा पद खाली पड़े हैं। इन पे डिटेल नोटिफिकेशन 20 जनवरी के आसपास आ जाएगा। ग्रुप सी की वैकेंसी लेवल एक में यहाँ पे आपको अठारह हज़ार रुपये से लेकर लगभग छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक का वेतन देखने को मिलेगा। टेंथ पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे और जो gds पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनके लिए कोई कोई भी क्वालिफिकेशन की डिमांड नहीं करी गई है। अठारह से पच्चीस साल की आपकी एज रहेगी और छूट के साथ पैंतीस साल तक के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो आप सभी एकदम रेडी रहिए डाक विभाग की दो बड़ी भर्तियों के लिए, एक gds की पोस्ट पर और एक MTS और Postman Mail Guard के पदों पर आने वाली बम्पर भर्तियों के लिए। कंप्लीट अपडेट के लिए एस एस महादेवा जी का वीडियो यहाँ पे लगा दिया जाएगा, आप उसको जरूर देखें क्योंकि उसको देखेंगे तो आपको और भी ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।